घर पर आप आसानी से पनीर टिक्का कैसे बना सकते हैं एकदम रेस्टोरेंट जैसा, और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो पूरा देखें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पनीर टिक्का बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम अमूल का paneer लिया है, दो प्याज, दो टमाटर और एक शिमला मिर्च लिया है। इसको हमें पहले कट कर लेना, कैसे काटना है वो पहले देख लेते हैं। इस तरीके से टमाटर को जो है हमें बीज से कट कर लेना है और इसके जो बीज होते हैं ना उसे हमें निकाल लेना है इस तरीके से। आप चाहें तो इसके बीच में भी एक चीरा और भी लगा सकते हैं इस तरीके से। तो ये जो है ना हमें टिक्के के उसमें डालना पड़ेगा, तो इसमें बीज रहेगा तो वो सही नहीं रहता है। तो इसी तरीके से हम सभी टमाटर को काट लेंगे, बीज निकाल लेंगे और प्लेन हम टमाटर को रखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे प्याज लेंगे, प्याज के हम चार टुकड़े कर लेंगे और जब हम चार टुकड़े कर लेते हैं ना तो इसके स्लाइस निकालने में आसानी होती है, नहीं तो आ, फिर अगर हम ऐसे नहीं निकालेंगे तो बहुत मुश्किल होता है निकालना। तो यहाँ पे जो ये दूसरी प्याज है इसके बीच में थोड़ा सा ये डबल डबल हो गया है, तो फिर ये थोड़ा छोटा पीस हो जाएगा। तो इस तरीके से छल्ले टाइप के आप निकाल लीजिए। तो देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से एक एक आपको निकाल के दिखा रही हूँ कि किस तरीके से निकालना है इस तरीके से, क्योंकि ये जो है ना हमें मैग्नेट करना है तो उसको हम इस तरीके से निकाल लेंगे ताकि अच्छे से मैग्नेट हो सके। यहाँ पे हमने प्याज भी निकाल लिया है और तरीके से सभी प्याज को आप निकाल लीजिए। और टमाटर भी हो गया, दूसरा टमाटर भी मैं बाद में कर लूँगी। आपको कैप्सिकम दिखा देती हूँ कि कैप्सिकम को कैसे कट करना है। तो इसके भी इसी तरह से छोटे-छोटे हमको पीस करके बीच से कट कर लेना है, क्योंकि इसको भी हमें उसमें सीकों में लगाना है। तो देखिए इस तरीके से पीस कट करेंगे ना तो बहुत आसानी से ये लग जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से ये हो जाएगा। तो इसी तरीके से अपना जितना भी आपको बनाना हो उस हिसाब से आप क्वांटिटी रख सकते हैं। मुझे आ, मैं 200 ग्राम paneer का बना रही हूँ तो उस तरीके से। दूसरा टमाटर भी मैंने काट लिया है। जो हमने paneer लिया था उसकी मैंने स्क्वायर शेप काटे हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने पनीर टिक्का मसाला लिया है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है इससे अगर हम बनाते हैं तो। आप चाहें तो जो नॉर्मल घर के मसाले हैं ना उनसे भी बना सकते हैं, लेकिन एक बार इस वाले से ट्राई करेंगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने मसाला ले लिया है और उसके बाद इसके अंदर हमें दही डालना है और ये हम मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग तीन चार चम्मच दही डाला है, थोड़ा सा ऑयल डाला है और ये दही का थोड़ा पानी था वो भी मैंने इसी में मिला दिया। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा घर के मसाले भी आप डाल सकते हैं। इसमें काली मिर्च थोड़ा सा कूटा हुआ पड़ेगा और उसके बाद थोड़ा सा ऑयल पड़ेगा और आप इसमें हल्का सा दही डाल दें या फिर दूध डाल दें तो वो भी बहुत अच्छा रहेगा। तो इस तरीके से हम इसका मसाला रेडी कर लेंगे और ये जो मसाला रेडी करते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा कुछ अच्छी सी खुशबू आ रही है इसमें, तो बहुत अच्छा लग रहा है। अब हम ये इस तरीके का देखिए पेस्ट बना ली है, ये एकदम परफेक्ट है। अब इसके अंदर हम paneer डाल देंगे। paneer डालने के बाद इसको और उसके बाद जितनी हमने सब्जियां, टमाटर, प्याज सब हमने रख करा है, सबको हम एक एक करके आ, मसालों के अंदर मिला लेंगे। तो देखिए अब मैं सारी चीज़ों को मिला लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे प्याज भी डाल दिया मैंने, अब ये इसमें टमाटर, कैप्सिकम सब डाल दूँगी। इसको डालने के बाद अच्छे से आप हाथों की हेल्प से ना पूरे मसाले को इन सब्जियों के ऊपर मिला दीजिए। तो उससे क्या होगा कि अच्छे से मसाले लग जाएंगे। और इसको हमें तीस से चालीस मिनट के लिए इसको रेस्ट देना है ताकि मसाले अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। और आप देख सकते हैं, आपको देखते ही मुंह में पानी आ रहा होगा, कितना देखने में अच्छा लग रहा है, तो खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी था। तो आप ये वाली रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको अच्छी लगेगी पनीर टिक्का की। तो एकदम बिल्कुल Restaurant से भी अच्छा बना था। तो अब मैं यहाँ पे देख रही थी कि कहीं ज़्यादा मसाले कम ना हो जाएं, लेकिन मसाले एकदम बराबर थे। इसमें जो थोड़े मैंने बचाए थे वो भी डाल दिए हैं। और उसके बाद अब हम इसको कवर करके रख देंगे। तो देखिए यहाँ पे देखिए कैसे अच्छे से मसाले कोट हो गए हैं। तो बस अब ये हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको हम फोर्टी मिनट के लिए रख दूँगी सेट होने के लिए। तब तक मेरे को और भी कोई काम है वो मैं कर लूँगी। तो चलिए इसको रख देते हैं और फिर बनाते हैं इसको। तो अब इसको हम कवर कर देंगे और कवर करने के बाद मैंने इसको साइड में करके रख दिया है। उसके बाद फोर्टी मिनट के बाद हमने सीकें ली हैं। ये मैंने बुनाई वाली सिलाई ली है, मेरे पास इतनी लंबी सीकें नहीं थी। तो बस इसके ऊपर मैंने पहले आलू लगाया था, उसके बाद इसके सपोर्ट के लिए फिर paneer का पीस, कैप्सिकम का, फिर अनियन का, फिर टोमेटो का, फिर paneer का, इस तरीके से हम इसको लगाते जाएंगे और फिर फुल फ्लेम पे इसको हम सेक लेंगे। आप चाहें तो इसको तवे पे भी कर सकते हैं। और ये इतना ज़्यादा अच्छा टेस्टी बनता है कि आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे। paneer tikka को तवे पे कैसे बनाते हैं इसकी जो रेसिपी है वो मैं आपको कभी और शेयर कर दूंगी। तो एक बार ये रेसिपी ट्राई कीजिए, मुझे पता कैसी लगी आपको ये रेसिपी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Thank you.